Hello friends, welcome to chemistry flight. मैं हूं अनुपम और आज हम देख रहे हैं rice bug, यानी जिसे gundhi bug भी कहा जाता है, जिसे Leptocorisa varicornis साइंटिफिक नेम है इसका। हमें इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पर पाया जाता है, कौन कौन सी डिजीजेस कॉज करता है, ये सब कुछ देखना है इस लेक्चर में। स्टार्टिंग करते हैं इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन से। इसका फाइलम आर्थ्रोपोडा बिलोंग करता है, क्लास इंसेक्टा है, ऑर्डर हेमिप्टेरा है, जीनस Leptocorisa और स्पीसीज वेरिकॉर्निस है। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये सबसे ज़्यादा बंगाल में पाया जाता है, फिर बिहार में और फिर अपने उत्तर प्रदेश में। इसको अलग अलग जगह पे पाए जाने के हिसाब से, जैसे दक्षिण भारत में इसे गंधी कीड़ा भी कहा जाता है, यूपी में बात करूँ तो इसे गंधी कहा जाता है, और साइंटिफिक नेम तो आपको इसका पता है ही क्या है। मार्क्स और आइडेंटिफिकेशन ये कैसे दिखता है, ये हरे और पीले रंग का मिक्सचर होता है जिसके लंबे लंबे पैर होते हैं। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो ग्रीनिश येलो इंसेक्ट होता है जिसके लॉन्ग लेग्स होते हैं, और इसकी जो गंध होती है वो जो खटमल होती है ना, जिसे बगी खटमल जैसी इसकी गंध होती है। और ये जब एडल्ट स्टेज में होता है तो इसकी जो हाइट होती है वो इंच एक या डेढ़ इंच के आसपास होती है। नेचर और कैसे डैमेज करता है ये देखो, वो जो धान का खेत होता है अपना, धान के खेत में जो धान का पौधा मान के चलो कि ये लगा हुआ है, आ, ये जैसे धान का हमारा पौधा है, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारी बालियाँ लगी हुई हैं, ये धान की बालियाँ बिल्कुल ऐसे लटकी होती हैं। ये एक धान का पेड़ है और इसके ऊपर बहुत सारी बालियाँ लटकी हुई हैं। तो यहाँ पर जैसे कि एक धान का हम सीड ले लेते हैं, ये सीड है। अब इसमें चावल आने के पहले इसके अंदर एक मिल्क आता है। चावल आने के पहले इनके अंदर एक मिल्क का फॉर्मेशन होता है जो कि मीठा कलर, आ, मीठा होता है, वाइट रंग का होता है, मिल्क होता है। अब ये gundhi bug क्या करते हैं, इस मिल्क को सक कर लेते हैं। तो इसके अंदर जब मिल्क को सक कर लिया इन्होंने, तो इसके अंदर चावल जो होता है वो नहीं बनता है। तो इसकी वजह से किसानों को बहुत नुकसान होता है। तो ये जो चावल बनने वाला होता है उसे पहले से ही सक कर लेते हैं। तो जो खेत की हालत कुछ ऐसी होती है, खेत में पेड़ तो लगे होते हैं, उसमें बाली भी यानी कि उसमें वो भी होता है, बाली भी लगी होती है, लेकिन बाली के अंदर चावल नहीं होता है, वो ऐसे खाली पड़ा होता है, जिसे देसी भाषा में फरहा कहा जाता है। लाइफ हिस्ट्री क्या है इसकी, देखो लाइफ हिस्ट्री पहले जब मेल और फीमेल आपस में मीट करते हैं, मैं आपको एक डायग्राम से समझाता हूँ। ये समझ लीजिए कि एक साइकिल में इसकी बना रहा हूँ। यहाँ पर मेल और फीमेल ने आपस में मीट किए और तीन से पाँच दिन बाद इन्होंने एक इग को दिया, ठीक है। यहाँ पर एक इग आ जाता है तीन से पाँच दिन बाद, आफ्टर इन लोगों के मीटिंग के बाद तीन से पाँच दिन बाद इग आ जाता है। अब ये पाँच से सात दिन बाद यहाँ पर निम्फ फॉर्मेशन होता है। निम्फ एक स्टेज होती है, मतलब कि जब बच्चा जो इनका होता है उसे निम्फ कहा जाता है, जो कि gundhi bug के जितना ही खतरनाक होता है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें एब्सेंट होती है, जैसे कि इनका जो विंग होता है वो नहीं होता है। gundhi bug उड़ सकते हैं, ये उड़ नहीं सकते हैं, ये एक ही जगह पर रहते हैं, बस ये रेंग सकते हैं थोड़ा मोड़ा। इनके जो ये स्टेज होती है, ये निम्फ वाली, ये बीस दिन तक होती है और बीस दिन बाद ये फिर से एडल्ट में हो जाते हैं। और ये जब एडल्ट होते हैं तो इनकी जो हाइट होती है वो इंचेस में हो जाती है।
अब देख लेते हैं इनका जो क्या कैरेक्टर क्या है। इनका जो ईग होता है वो डार्क कलर का होता है और जो अपने ईग को तीन या चार रो, रो मतलब समझ रहे हो, ये होते हैं रो, तीन या चार रो में अपने ईग को ये ऐसे इकट्ठा करके रखते हैं, ये इसे कहा जाता है रो, ठीक है। डार्क कलर का होता है और ओवल शेप होता है, जो कि बात है अंडे का आकार का, अंडे के शेप का होता है, लेकिन ऊपर की तरफ थोड़ा सा फ्लैटेड होता है इनका ईग, इनका ऊपर की तरफ थोड़ा क्या होता है, फ्लैटेड होता है। और ज़्यादा इनके बारे में कुछ नहीं जानना है, अब इनका बता चुका हूँ मैं कि ये जुलाई से नवंबर के महीने तक ये एक्टिव रहते हैं ज़्यादातर, और यहीं तक इनका जो जीवन होता है पाँच से छः महीने का जो भी होता है, और इसी समय तक ये रहते हैं। जो बच जाते हैं वो अगले बार फिर से रिप्रोड्यूस करते हैं धान की सीजन पर, क्योंकि जो यूपी या फिर जहाँ पर धान लगाया जाता है वो जुलाई से नवंबर इसी के टाइम पर मानसून आता है और इसी समय धान लगाया जाता है, और इसीलिए उनको अच्छा खासा न्यूट्रिशन मिल जाता है और इसी टाइम पर वो जीवित भी रह सकते हैं। ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ धान को असर करते हैं ये, इनको कई बार गन्ना, ज्वार जो खाया जाता है, बाजरा जिसे कहते हैं, इनको उन पर भी देखा गया है कि ये उन पर भी कभी कभी पाए गए हैं। आगे इनका कंट्रोल, इनको कैसे कंट्रोल किया जाता है? कंट्रोल में सबसे पहले तो हम क्या देखते हैं कल्चरल मेथड क्या है इसका। कल्चरल मेथड तो देखो, सबसे पहले तुमको खेत का जो है, जहाँ पर एक बार gundhi bug लग चुकी होती है, दोबारा तुमको वहाँ पर अपना धान या जो भी खेती वहाँ पर करनी नहीं होती है, वहाँ पर आप कुछ और बो दीजिए। दूसरा मेथड क्या है कि जो आपके खेत में जब आप देखो धान को सबसे ज़्यादा पानी की जरूरत होती है, गेहूं को कम पानी की जरूरत होती है, इसलिए धान जो होते हैं वो मानसून के टाइम पर लगाए जाते हैं क्योंकि उनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इस बार यूपी के कई क्षेत्रों में पानी की काफ़ी समस्या हो गई थी क्योंकि मानसून देर में पहुंचा था, तो जिसकी वजह से लोगों ने धान को कुछ परहेज किया लगाने से, लेकिन अंतिम समय में मानसून यहाँ पर आ गया। तो इससे आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो चावल होता है, जो धान होता है, उसे पानी की सबसे ज़्यादा जरूरत पड़ती है। तो इसमें आपको gundhi bug आपके खेत में ना लगे तो क्या करना है, तीन से चार दिन के लिए अपने खेत से वाटर लेवल बिल्कुल हटा देना है, मतलब कि पानी हटा देना है। केमिकल मेथड क्या है इसका? केमिकल मेथड में देखो तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड जो है बी एच सी, उसका भी छिड़काव किया जाता है, डी डी टी का भी छिड़काव किया जाता है। डी डी और, डी डी टी और बी एच सी ये दोनों कीटनाशक होते हैं। इनका क्या होता है, ये जब, आ, जब कीट उसको खाता है तो कीट का जो पोर्ट, आ, कीट का जो चैनल होता है सोडियम चैनल, ये उस पर इफेक्ट करता है और उसे ब्रेक कर देता है, जिसके कारण जो कीट होता है उसकी डेथ हो जाती है। मैकेनिकल मेथड क्या है? मैकेनिकल मेथड थोड़ा आपको हंसने वाला है। मैकेनिकल मेथड में क्या करना है, आपको एक एक कीट को पकड़ करके उसको आपको इकट्ठा करना है किसी डब्बे में या किसी जाली में और ले जाकर कहीं पर दूर छोड़ देना है, जिससे कोई मतलब नहीं यार, कीट वो मर ही नहीं रहे हैं, उनको जाकर तुमने कहीं पर, मान लीजिए आप उनको कहीं पर ले जाकर छोड़ दिया, ठीक है, वो फिर उड़कर चले आए, तो क्या मतलब आपकी मेहनत भी खराब हो गई। और जो दूसरा वो जो मेथड है वो बायोलॉजिकल कंट्रोल है। बायोलॉजिकल कंट्रोल से मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। एक मक्खी होती है सीसी मक्खी या फिर ड्रैगन फ्लाई भी कहते हैं। ये मक्खी क्या करती है, जो आ, ये मक्खी का काम क्या होता है, जो मॉस्किटो के जो लार्वा है, फिर जो मॉस्किटो के अंडे होते हैं, ये मक्खी क्या करती है, इनको ईट कर लेती है। तो ऐसी कंडीशन में होता है क्या है कि जो मच्छर जो होते हैं उनकी जनसंख्या पर काफ़ी रोकथाम मिल जाती है, क्योंकि अंडे जो उनके हैच करके बाहर नहीं आ पाते हैं, जो उनके लार्वा होते हैं वो डेवलप होकर अपनी एडल्ट स्टेज में नहीं आ पाते हैं, तो जिससे काफ़ी कंट्रोल हो पाता है, मॉस्किटो की आबादी नियमित रहती है। लेकिन अब ये तो हमारा मॉस्किटो है नहीं, ये gundhi bug. तो gundhi bug में क्या करना होता है, यहाँ पर एक खास किस्म का बायोलॉजिकल कंट्रोल इस्तेमाल किया जाता है, जिसे सिसेंडेला सिक्स पंक्टाटा पेंटालुमाइड का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि किसी प्रकार का शायद तक कीड़ा है जो कि इसको ईट कर लेता है। अब इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है मुझे, लेकिन ये बायोलॉजिकल कंट्रोल है। लेकिन देखो, अगर तुम किसी और कीड़े को ले जाकर तुम इसको ईट करवाते हो तो कहीं ना कहीं वो भी कीड़ा तुम्हारे खेत को नुकसान कर ही रहा होगा यार, कहीं ना कहीं आप, आप खेत को नुकसान कर ही रहा होगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो यार देखो, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक करके, और नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है वहाँ पे सब्सक्राइब करके लोगों को शेयर कर देना है। मिलेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।